शेयर बाजार में निवेशकों के लिए मुनाफा कमाने का कोई ना कोई मौका आता ही रहता है, लेकिन जरूरी है कि आप पैसा दमदार फंडामेंटल्स और टेक्निकल वाले शेयर्स में लगाएं। फेस्टिवल शुरू हो गया है, जिसके चलते auto sector फोकस में है। इसमें auto sector की दिग्गज कंपनी और देश की सबसे बड़ी ऑटो कंपनी maruti suzuki की शेयर ब्रोकरेज की रडार पर है। निवेश का फैसला लेने से पहले आइए जान लेते हैं क्या कहती है ब्रोकरेज रिपोर्ट। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर तन्वी सिन्हा और आप देख रहे हैं biz tak. रिकॉर्ड ऊंचाई और maruti suzuki शेयर में फिर से लौटी तेजी के बावजूद बड़े brokerage house C L S A ने maruti suzuki के शेयर को बेचने की सलाह दी है। ब्रोकरेज फर्म C L S A ने बढ़ते कंपटीशन और Maruti की ओर से नए लॉन्च में तेजी नहीं आने के चलते शेयर को डाउनग्रेड किया है। C L S A ने स्टॉक पर अपनी बिक्री रेटिंग बरकरार रखी है। C L S A ने आठ हजार सात सौ छियानवे रुपए से बढ़ाकर इसके टारगेट प्राइस को नौ हजार चार सौ सत्रह रुपए पर कर दिया है। बता दें, आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को कंपनी का शेयर बीस फीसदी बढ़कर दस हजार पाँच सौ छियासी रुपए के भाव पर बंद हुआ। चलिए अब ये भी समझने की कोशिश करते हैं कि C L S A ने Maruti के शेयर को लेकर निवेशकों को क्यों सतर्क किया है। ब्रोकरेज फर्म का मानना है कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस कंपनी के लिए एक शानदार साल होगा, लेकिन अगला वित्त वर्ष कंपनी की टेंशन को बढ़ा सकता है। C L S A के मुताबिक स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल सेगमेंट में Maruti की एस यू वी बाजार हिस्सेदारी वित्त वर्ष दो हज़ार पच्चीस और वित्त वर्ष दो हज़ार छब्बीस में घटकर दस फीसदी के नीचे आ सकता है। कंपनी का अनुमान है कि सी वाई ट्वेंटी फोर और सी वाई ट्वेंटी फाइव में Maruti की बाजार हिस्सेदारी घटकर चार से पांच फीसदी पर आ सकती है। वहीं इस साल Maruti ने सिर्फ एक एस यू वी लॉन्च किया था, जबकि Tata Motors ने सी वाई ट्वेंटी फोर में पांच लॉन्च किए थे। महिंद्रा एंड महिंद्रा और हुंडई के पास चार चार थे। कंपनी के एक्सपर्ट्स का सुझाव है कि आने वाली तिमाहियों में Maruti अपनी बाजार हिस्सेदारी बरकरार रखने का एकमात्र तरीका Brezza और फ्रॉन्क्स में छूट देना है, जहां कंपटीशन बढ़ रहा है। उनका सुझाव है कि ये मार्जिन में गिरावट की कीमत पर आएगा। C L S A ने अपनी रिपोर्ट में Maruti की Brezza और Tata Motors की नई लॉन्च हुई टाटा Nexon के बीच तुलना की है। इससे पता चलता है कि भले ही Brezza सस्ती है, लेकिन Nexon कई अधिक सुविधाएं और ज्यादा पावर देती है। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार पच्चीस और फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार छब्बीस में एबिटा मार्जिन कम होने की उम्मीद है और कॉम्पैक्ट एस यू वी सेगमेंट में कंपटीशन बढ़ने से ये असर होगा। वहीं इससे पहले global brokerage house H S B C ने Maruti पर अपनी रिपोर्ट में कंपनी की ग्रोथ संभावनाओं पर सवाल उठाए।
H S B C ने कहा कि maruti suzuki अगले सात साल तक दस प्रतिशत सालाना ग्रोथ के एग्रेसिव टारगेट को शायद हासिल नहीं कर पाएगी। कंपनी लॉन्ग टर्म में छह से सात प्रतिशत सी ए जी आर से आगे बढ़ेगी। हालांकि कंपनी के दस प्रतिशत सालाना ग्रोथ टारगेट हासिल नहीं कर पाने का जिक्र भले ही एच एस बी सी ने किया, लेकिन ब्रोकरेज हाउस ने इसके लिए शेयरों के लिए अपनी बाई रेटिंग कायम रखी है और इसके शेयरों के लिए टारगेट प्राइस को रिवाइज करके बारह हजार रुपए कर दिया है। इसका मतलब है कि मौजूदा स्तरों में Maruti के शेयरों में चौदह प्रतिशत रिटर्न मिलने की उम्मीद है। एच एस बी सी ने यह भी कहा है कि Maruti के लिए अपने मार्केट शेयर के महत्वाकांक्षी टारगेट को हासिल कर पाना आसान नहीं होगा। बता दें, अगस्त के बाद सितंबर में लगातार दूसरे महीने कारों की बिक्री ने ऑल टाइम हाई का रिकॉर्ड तोड़ा है। बीते महीने maruti suzuki ने अब तक की सबसे अच्छी मंथली बिक्री दर्ज की है। आंकड़ों के मुताबिक सितंबर में maruti suzuki ने तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ एक लाख इक्यासी हजार तीन सौ तैंतालीस यूनिट्स की बिक्री का नया रिकॉर्ड बनाया है। बिक्री को बढ़ाने की जिम्मेदारी अब पूरी तरह से एस यू वीज और एम पी वीज ने अपने कंधों पर ले ली है। Maruti के आंकड़ों को देखें तो कंपनी की हैचबैक कारों की बिक्री सितंबर में पैंसठ फीसदी घट गई है। वहीं कॉम्पैक्ट कारों की बिक्री में भी पिछले महीने कमी आई है, लेकिन बीते महीने Maruti की एम पी वीज की बिक्री में बयासी फीसदी का भारी भरकम उछाल दर्ज किया गया है। Maruti ने किस तरह से एस यू वीज और एम पी वीज के मार्केट को कब्जाया है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि लॉन्च के महज एक साल में ग्रैंड विटारा ने एक लाख यूनिट्स की बिक्री का आंकड़ा पार कर लिया है। ये अब तक किसी भी कार की बिक्री की सबसे तेज रफ्तार है। इस रफ्तार के फेस्टिव सीजन में भी इसी तरह जारी रहने पर अक्टूबर नवंबर में अगर फिर से ऑल टाइम हाई के नए रिकॉर्ड बन जाए तो किसी को हैरानी नहीं होगी। ये वीडियो हमने आपकी जानकारी के लिए बनाया है। biztak किसी भी तरह से आपको निवेश की सलाह नहीं देता है। अगर आप किसी शेयर में पैसा लगाना चाहते हैं तो अपने वित्तीय सलाहकार से राय जरूर लें। अगर आपको हमारे इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बिजनेस जगत की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे biz tak.